A home near the sea by Kamala Das. Kamala Das द्वारा समुद्र के पास एक घर में हमारे पास गरीबी, सपने, ईर्ष्या, उदारता, वफादारी और नियंत्रण का विषय है। अनाम कथावाचक द्वारा तीसरे व्यक्ति में वर्णित यह कहानी पढ़ने के बाद पाठक को स्पष्ट हो जाती है कि दास गरीबी की विषय वस्तु का पता लगा सकता है। अरुमुघम और उनकी पत्नी बेघर हैं और सड़कों पर रहते हैं। अगर यह अरुमुघम के काम के नशे में नहीं होता तो वे उस स्थिति में नहीं होते जो वे खुद को पाते हैं। इसलिए स्ट्रीम अरुमुघम की पत्नी है कि वह उसे तब मारती है जब उसे बुरा लगता है। पाठक जानता है कि अरुमुघम की पत्नी खुद को जिस स्थिति में पाती है, उस स्थिति से बुरा गुस्सा आता है। वह उपहार या विलासिता से प्रभावित नहीं दिख रही है। वह बस अपने सिर और कुछ खाने के लिए एक छत होने में सक्षम होना चाहती है। इसके बावजूद अरुमुगम कोशिश नहीं करता और काम की तलाश करता है। हालाँकि यह उसकी बीमारियों का इलाज होगा। अगर अरुमुघम की पत्नी की आकांक्षाएँ या सपने कुछ भी सरल और साध्य हैं। यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं है कि अरुमुघम कुछ आलसी हैं। अरुमुघम के साथ रहने वाला युवक भी अरुमुघम के भीतर ईर्ष्या की एक बुरी लकीर को बाहर लाने के लिए साबित होता है। अरुमुघम ने उसे अपने आश्रय से भगा दिया क्योंकि उसने अपनी पत्नी का रोना रोया था। हालाँकि असली कारण यह है कि अरुमुघम की पत्नी रोती थी क्योंकि उसे उन चीज़ों के लिए महसूस होता है जो उसने एक बार खोई थी लेकिन तब से खो चुकी है। वह एक बार खुश थी और गरीबी से त्रस्त और घर के बिना नहीं थी। यह केवल एक झोपड़ी हो सकती है, लेकिन यह अरुमुगम की पत्नी का घर था। अरुमुघम की पत्नी कितनी उदार और दयालु हो सकती है। यह इस तथ्य से ध्यान देने योग्य है कि वह युवक को अपना सबसे अच्छा कंबल देती है। यह ऐसा है जैसे वह संक्षिप्त क्षण के लिए आभारी है कि युवक ने उसे खुश कर दिया। यह उपहार अरुमुगम पर नहीं खोया गया और उसने अपनी उदारता के लिए अपनी पत्नी को डांटा। यह भी एक तथ्य है कि कहानी में दो अलग अलग मौकों पर अरुमुगम अपनी पत्नी को मारने की धमकी देता है। हालाँकि यह वह है जो परिवार के लिए मुश्किलें लेकर आया है। अगर अरुमुघम अपनी पत्नी को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है, हालाँकि वह वास्तव में ऐसा करने की स्थिति में नहीं है। वह उससे कहीं ज़्यादा उसके प्रति निर्भर है। यह वह बिंदु हो सकता है जिसे दास बनाने का प्रयास कर रहे हैं। वह सुझाव दे सकती है कि अरुमुघम की पत्नी अपने पति से स्वतंत्र है।
हालाँकि पसंद से बाहर नहीं है, बल्कि इसलिए कि उसे होना है। यह भी ध्यान देने योग्य है कि जिस स्थिति में वह खुद को पाता है, उसके बावजूद अरुमुगम की पत्नी उसके प्रति वफादार और वफादार रहती है। हालाँकि वह उसे बेकार समझती है। यह महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि यह सुझाव देता है कि अरुमुगम की पत्नी को उनकी शादी की कस्मों का सम्मान करना होगा, भले ही उन्हें कितना भी कष्ट उठाना पड़े। कुछ आलोचकों का सुझाव हो सकता है कि अरुमुगम की पत्नी उन्हें छोड़ने से बेहतर होंगी। उसका जीवन केवल बेहतर हो सकता है और वह अब उस स्थिति के कारण बुरा नहीं मान सकती है जो वह खुद को पाती है। एक आदमी के रूप में अरुमुगम एक आकर्षक विकल्प नहीं है और अपनी पत्नी के बिना वह और भी बदतर स्थिति में होगा। कहानी का अंत दिलचस्प है क्योंकि अरुमुगम ने अपने आश्रय से युवक को भगा दिया। अरुमुगम की पत्नी अभी भी उसके बारे में सोचती है और उसके प्रति उसके दयालु शब्द उसे याद दिलाते हैं कि वह एक बार थी और अभी भी उसके सपने हैं। जब तक वह अरुमुगम के साथ रहती है तब तक वे कभी नहीं पहुँच सकते हैं, लेकिन फिर भी वह उनके पास नहीं है। कुछ ऐसा जो उसे कई कम बिंदुओं में मदद कर सकता है जो वह बेघर होने और गरीबी में रहने के दौरान अनुभव करेगा। हालाँकि अरुमुगम की पत्नी ने उनकी पिटाई की, लेकिन उनके लिए सहानुभूति महसूस करना मुश्किल नहीं है। अरुमुगम के कार्य स्वार्थी और स्वयंसेवक हैं। उसने किसी और के बारे में नहीं सोचा, लेकिन जब वह नशे में धुत हो गया और अपने किए का पछतावा नहीं दिखा। अगर कुछ भी संभव है कि अरुमुगम अपनी नौकरी खोने और अपनी पत्नी को पीड़ित बनाने की ज़िम्मेदारी नहीं लेता है। वह एक ऐसे व्यक्ति के दिल में है जो अपने पति के नीचे एक महिला की भूमिका को मानता है। और जैसे कि उसे और उसकी पत्नी दोनों को फिर से घर नहीं मिल सकता है। और अरुमुगम की पत्नी के सभी सपने और आकांक्षाएँ हैं, जैसा कि उसे युवक द्वारा याद दिलाया गया है। कहानी का अंत। धन्यवाद।